इस question के अंदर greatest integer function और fractional part function दोनों का यहां पर use हो रहा है अगर हम लोगों को दोनों की अच्छी knowledge है तो यह question solve करने में कोई भी परिशान ही नहीं है दिखने में यह dangerous है only but solve करने में यह बहुत easy है basic हम लोगों का concept clear होना चाहिए देखो वो क्या है हम कुछ भी रखें greatest integer function के अंदर हम लोगों को बाहर सिर्फ integer ही value मिलेगी क्या मिलेगा integer क्योंकि greatest integer function का range होता है वो integer होता है वो integer value हम लोगों को देगा मतलब यह value क्या देगा हम लोगों को z 3.1 रखेंगे तो 3 देगा 3.9 रखेंगे तो 3 मिलेगा हम लोगों को इसी तरह किसे 9.9 रखते हैं तो कितना मिलेगा box of x ही होता है तो अगर जैसे मानलो मैंने इसके अंदर 4 रखा कोई भी integer value रख दो तो यह क्या मिलेगा हम लोगों को 4- box of 4 अब box of 4 तो 4 ही होगा तो यह value कितनी मिलेगी हम लोगों को 0 हां अगर 4.1 होता है तो आंसर कितना मिलता हम लोगों को 0.1 तो देखो यह question कैसा है एक से सबसे पहले किसके अंदर है greatest integer function के अंदर तो हम लोगों को यहां से क्या मिलेगा इंटीजर मिलेगा अब यह integer as a input किसको मिलेगा rational part function को तो यहां से हमारा पास कितना मिलेगा 0 तो वह 0 continuously बहार जाएगा और यहां पर 0 हो जाएगा तो यह जो integration हो जाएगा 0 dx में अब 0 किसका differentiation होता है constant का तो इसलिए हमारा इस question का answer क्या आ जाएगा सिर्फ इतना सा constant यहां प तो तुम्हें solve करने हैं साथ में और भी questions तुम्हें अपनी reference book से try करने है solve करने है जतने ज्यादा question solve करोगी उतना ज्यादा integration के अंदर क्या बनेगा command बनेगा अब जैसे यह एक अलग type का question है इस question के अंदर हम लोग दो तरीके से solve कर सकते हैं इसको देखो left-hand side के अंदर क्य कि दोनों तरफ क्या कर दो differentiation कर दो तो यह integration sign काया बजाएगा left में क्या बजाएगा sin x upon sin x-alpha is equal to right-hand side में भी क्या कर लो differentiation कर लो दोनों तरफ differentiation कर लो और फिर क्या करो same term को compare करके a और b की value निकालो second method क्या इसका integration कर लो अब हम लोग integration करके देख लेते हैं यहां पर differentiation वाला method तो easy रहेगा करके देख सकते हैं हम लोग अब देखो यहां पर क्या है नीचे sin x-alpha है अगर यह उपर और sin x नीचे होता तो हम sin x-alpha का formula लगा के इसको separate कर देते तो हम नीचे जैसा है उपर बना लेते हैं इसको solve करने के लिए तो integration हमारे पास क्या है sin x तो sin x के अंदर क्या करो नीचे जैसा बनाने के लिए x-alpha और साथ में क्या कर दो plus alpha लिख दो divide में क्या चल रहा है sin x-alpha है ना सिर्फ अभी integration चलने देते हैं फिलाश में हम लोग right in right भी लिख देंगे अब इसको मानलो a और इसको मानलो b तो यह sin a plus b का formula बन जाएगा और यह divide में पूरे के पूरे के divide में क्या चल रहा है sin x-alpha sin x-alpha अब separate कर दो तो separate करोगे और यहां पर दो dx ही तो separate करेंगे तो हम लोगों के पास क्या time आएगी sin x-alpha से sin x-alpha कर जाएगा तो left first वाले में बचेगा सिर्फ cos alpha और इसमें dh लगा देते हैं plus इसी जरी के से cos upon sin तो यह क्या बन जाएगा हम लोगों के पास cot x-alpha into sin alpha dx अब इसका integration कर दो तो cos alpha तो constant है भार हो जाएगा तो 1 का कितना हो जाएगा x तो इसका यहां पर हो जाएगा हम लोगों के पास x cos alpha plus cot x का integration का formula क्या होता है log mod sin x है न यहां पर भी क्या आना चाहिए मोड आना चाहिए तो यह क्या हो जाएगा log mod sin x-alpha और यह mod close और into sin alpha तो वैसे कि वैसे चली रहा है plus c अब देखो यह पूरी की पूरा जो हम लोगों को अंसर आया है किसके बराबर बताया हुआ है question के अंदर red color में जो लिखा हुआ है वह बराबर बताया हुआ x plus b log sin x-alpha के plus c के तो यहाँ पर इससे हम लोगों की a की value हागी तो a बराबर कितना हो जाएगा x का coefficient यहाँ पर कितना है x की coefficient cos alpha तो a is equal to हो गया cos alpha इसी तरीके से b किसके साथ है log sin x-alpha log sin x-alpha के साथ क्या multiply यह sin alpha तो b will be sin alpha तो यह हम लोगों के क्या है a और b की value है और यही हम लोगों को पूछा वादा और यही इस question का क्या है answer ठीक है next try करते हैं कि इसका हमें integration करना है क्या लिखा हुआ under root sin x-alpha divided by sin x plus alpha अब यह question ऐसा है कि इसमें direct कोई formula apply नहीं कर सकता है इसके अंदर हम लोग कुछ न कुछ पहले सबसे पहले करेंगे उपर भी under root है नीचे भी under root है तो क्या करो उपर का पहले under root हम लोग हटा लेते हैं तो उपर का under root हर हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं sin x-alpha से इसको multiply divide कर लेते हैं तो देखो यह क्या हो जाएगा under root हम लोग under root के अंदर ही किसे multiply divide करते हैं sin x-alpha से ही तो उपर तो हो जाएगा square और नीचे क्या हो जाएगा हम लोगों के पाद अंडर root के अंदर sin x-alpha इंटू sin x-alpha ऐसा बन जाएगा और यह होगा हम लोगों का dx अब उपर square है तो अंडर root से बाहर आके वह सिर्फ क्या बन जाएगा sin x-alpha अब दखो जो divide में लिखा हुआ है और वो क्या है sin x plus alpha sin x-alpha तो याप करो यह 11th class के अंदर हम लोगे एक formula बढ़ाता है sin a plus b into sin a minus b यह होता है sin square a minus sin square b का formula तो यहाँ पर हम लोगों क्या लिख सकते हैं नीचे sin square x minus sin square alpha यह पूरा का पूरा किसमे चलेगा अंडरूट के अंदर ही चलेगा और यह पूरा का पूरा integration है अब यह जो है sin x minus alpha अब इसका हम लोग यहाँ पर formula apply करतेते हैं तो अगर हम इसका formula apply करेंगे तो यह क्या हो जाएगा sin x cos alpha minus cos x sin alpha divide by नीचे under root वाली term वैसी वैसी रहेगी under root के अंदर क्या लिखा हुआ है sin square x minus sin square alpha अब separate कर दो इसके साथ under root वाली term और इस वाले के साथ भी under root वाली term तो हमारे पर यहाँ पर क्या बचेगा देखो sin x अब देखो वह जो है cos वह तो constant है तो हम उसको कहां लिख सकते हैं integration के बाहर लिख सकते हैं हम उसको ऐसा लिख सकते है cos alpha integration के अंदर सिर्फ यह क्या बचाएगा sin x divided by under root sin square x minus sin square alpha okay dx minus अब क्या है यह sin alpha constant है तो यह sin alpha ऐसे कैसे भी बहाल लिखा जा सकता है और अंदर क्या बचाएगा cos x divided by under root sin square x minus sin square alpha dx तो यह हम लोगों की term यहां तक बच कर आ गई है अब देखो इसके आगे हम लोग क्या कर सकते हैं तो इसमें solve करने के लिए कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है यहां पर हम लोगों के पास यह जो sin square x minus sin square alpha है नीचे इसको अब कॉस में change करते हैं सबी सब्सक्राइबब सब्सक्राइब क्या सैन्ट की धुवेद सब्सक्राइब अब करने से क्या हुआ हो जाएगा cos square alpha minus cos square x minus इस वाले के अंदर को यह दिखकत नहीं हम लोग यहाँ पर हम लोग simply sin x को टी मान सकते हैं ना मन में sin x को टी मानो तो cos x dx cos x dx is equal to क्या हो जाएगा dt हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा dt upon sin square यहाँ यह वाला यहाँ पर function हैं तो यहाँ पर यह क्या हो जाएगा देखो sin square x minus sin square alpha है तो यहाँ पर हम लोग क्या sin x को टी मान सकते हैं और उपर cos x इसका क्या है पहले से ही अवेलेबल है differentiation available है तो हम लोग यहाँ तो side में यहाँ पर चुटा समय लिख देता हूं कि sin x is equal to क्या हो गया t तो यह क्या हो गया cos x dx is equal to dt है ना तो यह पूरा को पूरा question किसमें change हो जाएगा sin alpha वैसे की वैसे ही है उपर हो जाएगा dt और नीचे जो है नीचे हम लोगों का बन जाएगा sin square sin को टी माना वहाँ हम लोगों तो यह बन जाएगा cos x को मानलो मैंने t मानल लिया तो यह क्या हो जाएगा minus sin x dx is equal to dt यह minus हम लोगों यहाँ पे shift कर दिया तो यह वाला यह किसमें convert हो जाएकर देखो left वाला जो पहला वाला integration है minus cos alpha और उपर की तरफ dt और नीचे की तरफ क्या हो जाएगा cos square alpha minus cos square x है तो cos square alpha तो वैसे कि वैसे ही रहेगा minus क्या हो जाएगा यह t square और minus sin alpha और यहाँ यहाँ पर t separate है है ना उसको ऐसा करो t1 t2 माल लो जातो t1 t1 तो यहाँ पर क्या रखते हैं हम लोग t1 t1 रखते हैं और इधर क्या कर देते हैं t2 कर देते हैं dt2 t2 सही रहेगा इससे t1 t2 अलग रहेगा तो यहाँ पर हम क्या लख सकते हैं dt2 upon t2 का whole square minus sin square alpha अब देखो यह left hand side वाला भी formula based है और right hand side वाला भी formula based है मतलब पहली term और दूसरी term left और right नहीं sorry पहली और दूसरी term दोनों की दोनों क्या है formula based है वही formula अभी हम लोग देखने वाले है तो उस formula को देखके हम लोग यहाँ पर formula apply कर देंगे तो first वाला तो कुछ भी नहीं sin inverse का हो जाएगा और जो second वाला है second वाले को भी हम लोग लिख सकत है देखो यह कितना हो जाएगा minus cos alpha sin inverse minus cos alpha sin inverse cos x divided by cos alpha मतला होगा क्या t upon cos alpha बट हम लोगों ने t की value रखती cos x इसी दरीगे से right-hand side वाला भी हम लोग लिख सकते है answer minus sin alpha तो वैसे का वैसे रहेगा और यह क्या हो जाएगा हम लोगों का cos देखो यहाँ पर एक hyperbolic वाला function होता है पर हम लोग वह यूज नहीं करेंगे देखो इसके लिए मैं formula बता रहेता हूं जो आगे अभी हम लोग सीखने वाले यह वाला formula देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा a square minus x square क्या होता sin inverse x upon है अगर नीचे की तरफ लिखावा है ऐसा 1 upon under root x square minus a square तो इसका formula क्या यूज करते हैं हम लोग x plus under root x square minus a square यह यूज करते हैं formula log x plus under root x square minus a square तो यह वाला formula यहाँ पर apply किया जासकता है यह बिल वह formula यूज करेंगे तो कितना हो जाएगा log x plus x plus t2 हम लोगों किसको माना वाद देखो यहाँ पर sin x को तो यह question किस तरीके से convert हो जाएगा log mod sin x plus log mod sin x plus under root यह क्या हो जाएगा t square minus sin square alpha मतलब यह हो जाएगा sin square x minus sin square alpha plus c तो यह हम लोगों का answer है है अब देखो हम लोग वह चीज देखने वाले हैं जो हम लोगों ने differentiation के अंदर भी देखा था और अभी हम लोग integration के अंदर भी देख रहे हैं इसे बोलते हैं standard substitution in trigonometry types of integration यह को left hand side के अंदर देखो मानलो हम लोगों को ऐसा कुछ integration दिया वाए ऐसी कोई term दी हुए हम लोगों को under root a square minus x square यह तो numerator म हो तो हम इस case में x is equal to क्या पूट करते हैं या तो a sin theta पूट करते हैं या फिर x is equal to a cos theta पूट करते हैं यह यह यार दिखने का तरीका मैं तुम्हें बताता हूं यहां पर a square minus x square है मानलो x की जएगे तुम लोगों ने a sin theta रखा तो imagine करो क्या होगा olunn upon under root a square minus a square sin square theta a square common आजाएंगें अanda के बहर आके क्या हो जाएगा क्या यह तो नीचे बज़ेगा under rowut के अंदर 1 minus sin square theta और 1 minus sin square theta क्या होता है cos square theta तो cos square theta अंडर psychologists के अंदर तो बहरार हो जाएगा cos theta तो under root हम लोगोंने eliminate कर दिया है ना इसी तरह किसे second वालो जो है second वाले के अंदर हम लोग x is equal to क्या रखते हैं a tan theta भी रख सकते हैं हम लोग या फिर हम लोग put कर सकते हैं x is equal to a cot theta भी हम लोग यहाँ पर put कर सकते हैं तो इसमें कोई ज्यादा परशानी नहीं है तो यह सब trigonometry substitution है इसी तरीके से under root x square minus a square है तो हम x is equal to a set theta रखते हैं और यह वाला थोड़ा important है इसको याद रखना अगर इस तरीके से कोई term दिए x upon a plus x या फिर a plus x upon x मतलब या तो a या फिर one upon a या फिर x into a plus x या फिर one upon x into a plus x तो हम x is equal to क्या रखते हैं a 10 square theta हम लोग यहाँ पर substitute करते हैं और बिल्कूल लास्ट वाला यह इसके अंदर क्या है यहाँ पर a plus x था last second के अंदर यहाँ पर क्या है a minus x है तो उस case में हम क्या रखते हैं a sin square theta यह technometry substitution है इसको हम लोग याद रख लेते हैं तो मुश्किल question में हम लोग solve कर सकते हैं a sec square theta तुम खुद imagine करो अगर हम यहाँ पर a sec square theta रखते हैं तो sec square theta minus 1 formula बनेगा और यहाँ पर हम लोग sin square theta रख रहे हैं इसका मतलब क्या बनेगा 1 minus sin square theta है तो यह trigonometric substitution अगर तुम ध्यान से देखो ना तो इसको याद रखने का तरीका है और यूज भी कर सकते हो तुम लोग और एक और बात इसको याद निकरना पड़ेगा अगर इससे related question की practice करोगी ज्यादा से ज्यादा तो इसी जरीके से यह इसमें हम लोग क्या रखते हैं यह बरावर a cos theta या फिर x is equal to a cos theta भी रख सकते हैं और last वाला जो है दो factor ए एक स- अलफा और बीटा- एक स-अलफा बीटा बीटा माइनस यह दो multiply में भी हो सकते हैं और divide में भी हो सकते हैं तो उस case में हम लोग alpha cos square theta plus beta sin square theta रखते हैं है इस question को solve करने के और भी तरीके हो सकते हैं बट यह भी यहाँ पर है तो यह थोड़ा मुश्किल है बट यहाँ तक तो याद रखी लो है ना last second तक अब देखो यह trigonometry substitution अगर याद है तो यह जितने भी formula है यहाँ पर देख रहे हो तो यह नया formula है अब इन formula से related हम लोग integration solve करने वाले हैं तो इन formula से related अगर हम लोग integration solve करेंगे तो यह formula में से कुछ हम लोगों को derive भी कर लेने चाहिए जैसे कि फर्स वाला formula क्या है one upon x square plus a square is equal to क्या होता है one upon a 10 inverse x upon है तो देखो हम यह जो first formula है इसको derive करते हैं यहाँ पर क्या लिखाओ है one upon x square plus a square dx इस तरीके से लिखाओ है अब देखो अगर x square plus a square आ जाए तो x की जगे हम लोगों को क्या रखना चाहिए यहाँ पर सजेस्ट किया हुआ देखो यह वाला x is equal to a 10 टा हम लोगों को सकते हैं देखो dx is equal to a अब 10 टीटा का differentiation क्या होगा 10 टीटा और 10 टीटा का differentiation क्या हो जाएगा सेग स्क्वार टीटा तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको सक्वार टीटा अब यह दोनों की दोनों वैल्यू इसके इंदर पूट कर दो पूरा कर पूरा क्यों टी में जैसे चैंज हो जाता है वैसे यहाँ पर आप किसमें चैंज हो जाएका ठीटा में तो dx की जागे हमें क्या रखना है ए सेख स्क्वार ठीटा डीटा और डिवाइड में क्या चल रहा है हम लोगों के पास एक स्क्वार प्लस ए स्क्वार एक की जागे तो हम लोगों नहीं रखा है अब देखो नीचे से अगल मुल्षी यहां प्लोगों फास पर सिर्फ यहां पर चीटा नेजरी का फिर्वन अगल फिर्ट एन स्प्लेई कि सेटा बचेंगा और नेलग लगता एंस क्या प ell बचेंगे यहां फ्लिपल्भाण 1 upon a theta plus c अब देखो हम लोगों को theta की value दुबारा से x में रखने है क्योंकि question हमारा originally किस में था x में था तो इस वाली equation को यहां पर हम लोग दुबारा से use कर लेते हैं तो इसको हम क्या लिख सकते हैं tan theta is equal to we can write x upon a तो theta is equal to कितना हो जाएगा tan inverse x upon a यह वाली value यहां पर रख दो तो यह कितना हो जाएगा 1 upon a tan inverse x upon a plus c तो इस तरीके से हम लोगों ने first वाले को derive कर लिया है अब इसी तरीके से देखो second वाले के अंदर हम x is equal to क्या रखेंगे हम लोग इस वाले को देखो यहां पर x square minus a square है तो यहां पर x square minus a square है तो second वाले को derive करने के लिए हम लोगों x is equal to क्या रखना होगा एट एंट इस रखना होगा अब देखो similarly c वाला जो question है c वाला जो formula है वह क्या है 1 upon a square minus x square dx is equal to 1 upon 2 है log a plus x upon a minus x plus c तो इसको derive करने के लिए यहां पर हम लोग substitute कर सकते हैं मैं सबके लिए hint देता हूं कि सारे के सारे formula कैसे कैसे derive हो जाएंगे यह हम लोगों को derive करना है तो x is equal to क्या रखना सही रहेगा a sec theta रख दो ओके अपने आव यह solve जाएगा c वाला अगर हम लोगों को solve करना है तो x is equal to क्या सही रहेगा a sin theta या फिर a cos theta भी रख सकते हो इसी तरीके से यहां पर हम लोगों को दिख रहा है यहां पर a square minus x square तो same यहां पर हम लोग क्या रखेंगे x is equal to same जो उपर की तरफ लिखा हो है वो को ही लिख देंगे यहां पर हम लोग मतलब इसको derive करने के लिए भी हम लोग यही substitution यूज करेंगे अब देखो last यहां पर एक और है देखो यह f वाला हम लोग solve कर लेते हैं यहां पर देखो e वाले के अंदर भी है न हम लोग x is equal to क्या रखेंगे देखो इसको derive करने के लिए x is equal to a tan क्योंकि हम लोगों को यहां पर बिल्गूल वैसा ही दिया वा है जैसे हैं यहां पर हम लोगों ने किया दो आप हम लोगों के syllabus में नहीं है हमें याद क्या करना है यह वाला formula one up on under root x square मैंस a square is equal to log mod x plus under root x square plus a square इसी तरीके से one upon under root x square मैंस a square का क्या फ्रम लोगों को यहाद रखना है log x plus under root x square कर दोनों में एक्स प्लस है और अंदर रूट के अंदर वही है जो हम लोगों के पास इंटिकेशन के अंदर उटा में है तो देखो इस क्वेशन को सॉल करने के लिए हम लोगों को x is equal to क्या रखना है x is equal to हम लोग रखेंगे ए सैक ठीटा है अब इसका क्या कर लो इंटिकेशन कर लो हम लोग बिल्कुल यह जो एफ वाल है ना लास्ट वाल उसको डिराइव कर रहें से तरह चाहिए बाकी भी डिराइव हो सकते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका integration oh sorry differentiation dx is equal to a sec theta का क्या हो जाएगा theta के respect में sec theta into tan theta d theta ऐसा लग सकते हैं अब हम लोग यह सब value यहाँ पर substitute कर देते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा देखो dx की जगे हम क्या लग सकते हैं a sec theta tan theta and d theta divided by under root अब x को हम लोगों ने theta की रूप में क्या substitute करा है a square sec square theta x square है इसलिए x का square यहाँ पर क्या हो जाएगा a square sec square theta minus a square ओके अब नीचे से क्या करो a common ले लो a square common लेके under root से क्या आ जाएगा और उपर भी a है तो वह cut हो जाएगा तो उपर दोबेनिंग हम लोगों के पास आएगा sec theta into tan theta d theta देखो a square common लेके बाद यहाँ पर क्या होचेगा sqt theta minus one जो होता है tan square theta under root से बाहर आके वह क्या हो जाएगा 10 तो 10 टीटा से 10 टीटा कट हो जाएगा 10 टीटा से 10 टीटा कट होने के बाद यहां पर हम लोगों के पास सिर्वजे का सैक टीटा अब सैक का हम लोगों के पास integration का formula पहले से ही है तो वो क्या होता है log mod sec theta plus 10 theta plus c यह हम लोगों का answer है बट यह किसमें है theta में है और हम लोगों को answer किसमें देना है देखो x की form में देना है तो इस वाली equation का हम लोगों को इसकी help से 10 theta निकाल सकते हैं yes हम लोग 10 theta निकाल सकते हैं कोई मुश्किल काम नहीं है right angle triangle का यहां पर यूज कर लेते हैं हम लोग देखो यह यहां पर अगर theta है तो यहां पर यह जो X है यह तो क्या होता है इसमें hypertonious और a क्या होता है बेस तो बेस तो हो जाएगा ए और हाइपोटेनियस हो जाएगा हमारा X तो सामने वाली जो साइड है देखो एक्स अपॉन ए मतलब सेक्टिटा इसे गल्डू क्या होता है हाइपोटेनियस अपॉन बेस एक्स अपॉन ए तो यहां पर यह जो है परपेंडिगुलर वह कितना हो जाएगा एक्स स्क्वेर माइनस ए स्क्वेर तो इधर से हम लोग टैन ठीटा की वैल्यू भी लिख से सब्स्टिट्यूट कर दो अगर हम इसके अंदर सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमारा अंसर क्या हो जाएगा लोग मॉड सेक्टिटा कितना आया एक्स अपॉन ए और टैन ठीटा की वैल्यू कितनी है अंडर रूट एक्स स्क्वेर माइनस ए स्क्वेर डिवाइड लिख देता है प्लस सी अब देखो तुम सोच दोंगे फॉर्मले में डिवाइड बाई एक क्यों नहीं होता तो देखो हम लोगों को पता है लोग अपॉन बी क्या होता है लोग ए माइनस बी को हम इसको क्या लिख सकते हैं लोग एक्स प्लस अंडर रूट एक्स स्क्वेर दोनों कानसें लिख सकते हैं तो यerson कानस्ट होता है एक स्कॉंसर्स हो जाएंगे तो हमारा फाइनल या व्रूट आώνसी कि अन्डर रूट एक्स स्क्वेर माइनस एसक्वेर क्लियर फ्लस सी वन हम लोग है लिख सकते हैं तो यह लाश्त वाला भी फॉर्मला हम लोगों डिर कर सकते हैं अब देखो यह सब तुमने देख लिया है तो इस से रिलेटेड एक क्वेशन है जो मैं तुम लोगों को यहाँ पर शो कर रहा हूं तो यह दो कशन तुमने ट्राय करने हैं कर दो कर रहा हैई षबढ़े डरे जो को सकते हैं झाल झाल